स्वागत है सभी का। आज के इस वीडियो के माध्यम से हम जानेंगे npt thread के लिए स्टैंडर्ड जो tap drill size का चार्ट होता है, जो स्टैंडर्ड टैप ड्रिल साइजेस होती है, वो उसका चार्ट देखना, चार्ट को समझना। हमारे पास चार्ट को हमने दो भागों में विभाजित किया है, एक टू इंच तक की साइज के लिए है और एक ढाई से लेके छः तक। और साथ ही साथ कुछ बेसिक जानकारी npt thread की। npt thread क्या होते हैं? npt thread मतलब national pipe taper thread. Taper जो चार प्रकार से हम डिफाइन करते हैं टेपर को, वो किस प्रकार दर्शाया जाता है, चारों में कोई डिफरेंस है या सेम है, कहीं हम एंगल में देखते हैं, कहीं फ्रैक्शन साइज सिस्टम में देखते हैं, वो सभी बातें जानेंगे। कुछ नोट्स है इसके लिए स्पेशल, क्या क्या हमें बातें ध्यान रखना है। और जब npt thread की कटिंग की जाती है, npt thread काटे जाते हैं, तो दो कंडीशन होती है। एक हम टेपर थ्रेड करते हैं, मतलब जब इंटरनल डाया होता है उसे टेपर बनाकर, ठीक है, रिमर की सहायता से ड्रिलिंग करने के बाद रिमर से टेपर बनाकर फिर हम क्या करते हैं, टेपिंग करते हैं, वो विधि जानेंगे। और एक without reamer means straight drilling करके और हम डायरेक्ट क्या कर देते हैं, टेपिंग कर देते हैं। तो ये दोनों बातें समझेंगे हम कि किस कंडीशन में कौन सी बात का उपयोग किया जाता है। तो चलिए अब हम शुरू करते हैं। npt thread, npt thread का फुल फॉर्म अगर हम जाने तो क्या होगा, national pipe taper thread, ठीक है। अमेरिकन स्टैंडर्ड थ्रेड्स के अंतर्गत आता है ये। अमेरिकन स्टैंडर्ड में जो पाइप थ्रेड है, ठीक है, पाइप थ्रेडों का एक प्रकार है ये भी। अब इसमें ये देखो टेपर में होता है, ये फिक्स है। npt thread क्या होता है, टेपर में होता है। इसमें स्मॉल डाया होता है, बिग डाया होता है और एक क्या होती है, लेंथ होती है। तो इसको कैलकुलेशन करने के लिए हम एक डिफरेंट वीडियो, अगले वीडियो में हम जानेंगे कि ये तीनों कैलकुलेट करके हम लेथ मशीन या सीएनसी मशीन की सहायता से npt thread कैसे काट सकते हैं। तो सबसे पहले इसका टेपर जान, चार्ट देख लेते हैं हम। देखिए npt thread का चार्ट, उसके बाद इसके टेपर के बारे में जान लेंगे। देखो npt thread का जो चार्ट है उसमें नॉमिनल पाइप साइज दिया हुआ है इंचेस में। तो ये जो साइज है ये सब क्या है, पाइप का इंटरनल डाया है, ठीक है। हमारा जो पाइप होगा उसका क्या है, ये ये इंटरनल डाया है, ठीक है। क्या है ये, इंटरनल डाया दिया हुआ है। और पाइप की जो ओडी है वो हमारी दी हुई है। ये दोनों चीज़ें स्टैंडर्ड है, ये चेंजेस इसमें हम नहीं कर सकते, ये स्टैंडर्ड है। अगर हमें गेजिंग की गेज बदलना है पाइप का, मतलब लाइट पाइप हेवी पाइप, जैसे एक हल्का पाइप होता है, एक थोड़ा मजबूत पाइप होता है, तो उसमें क्या होती है, उसकी वॉल थिकनेस जो होती है, पाइप की जो वॉल थिकनेस होती है, ये वॉल थिकनेस, ये चेंजेस होती है। तो इस कंडीशन में हमें जो इंटरनल डाया ही इंक्रीज करके उसकी पाइप को क्या बनाना है, लाइट पाइप बनाना है, मतलब हल्का पाइप। ओडी क्या होगी, ओडी हमेशा स्टैंडर्ड रहेगी, आउटर डाया मतलब ये जो है ये स्टैंडर्ड रहेगा, चेंजेस किसमें होगा, इंटरनल डाया में। अब उसके बाद हम देखते हैं नंबर ऑफ थ्रेड ये भी स्टैंडर्ड है पाइप की साइज़ के हिसाब से, आधा इंच पाइप है, एक इंच पाइप है, थ्री बाई फोर है, वन बाई एट है, ये सभी के लिए क्या है पाइप ये दिया हुआ है थ्रेड पर इंच। साथ ही साथ इसमें देखो नेक्स्ट हमारा दिया हुआ है tap drill size with reamer. अगर हमारे रीमिंग करना है तो हम क्या करेंगे, इस साइज का ड्रिल करेंगे। ये जो ड्रिल का साइज दिया हुआ है तीनों एक ही है, डिफरेंस क्या है, ये फ्रैक्शन सिस्टम में दिया हुआ है। फ्रैक्शन मतलब कि भिन्नी में ड्रिल दिया हुआ है, कहीं कहीं फ्रैक्शन सिस्टम में ड्रिल मिलते हैं, नहीं तो इक्विवेलेंट में इंचेस में दिया हुआ है। जब इसको डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा आंसर हमारा ये आएगा, तो ये इंचेस में दिया हुआ है। साथ ही साथ इसमें क्या दिया हुआ है, एम एम में भी दिया हुआ है ड्रिल का साइज। इस साइज का हम ड्रिल करके क्या करेंगे, रीमिंग करेंगे, और रीमिंग करने के बाद क्या करेंगे, हम टेपिंग करेंगे, ठीक है। और ये tapping without reamer, tapping without reamer में क्या होगा, हम सीधे ड्रिलिंग कर देंगे। ड्रिल क्या होगा, हल्का सा बड़ा होगा, ठीक है। हम देख सकते हैं, देखो 5.9 और इसमें कितना आ रहा है 6.14 mm। इसमें भी यही है फ्रैक्शन सिस्टम, ये लेटर साइज के ड्रिल हैं। चार्ट में हम देख सकते हैं इनका इंचेस में क्या आएगा, ये इक्विवेलेंट इन इंच, ये इंच में इक्विवेलेंट क्या होगा इसका, और साथ ही साथ इसमें दिया हुआ है ये एम एम में, सेम है। अब हम समझ लेते हैं, देखो रिमर करने के बाद और रिमिंग के बाद और विदाउट रिमर थ्रेड जो कटते हैं वो कैसे होते हैं। तो चलते हैं हम वापस से taper angle की तरफ। npt thread का जो taper angle होता है उसे चार अलग अलग प्रकार से हम लिख सकते हैं। बाकी चारों की जो मीन्स होता है, मतलब एंगल होता है, वो क्या होता है, एक ही होता है। सबसे पहले एक बटे सोलह, एक बटे सोलह मतलब प्रति सोलह इंच पे क्या होगा, एक इंच व्यास बढ़ जाएगा। मतलब जब हम क्या होंगे, सोलह इंच उसका डाया लेंथ बढ़ाएंगे पाइप की, तो जो स्मॉल डाया और बिग डाया, मतलब कि अगर मान लो यहाँ से यहाँ तक कितना है, सोलह इंच है, तो ये अगर हमारा मान लो कि टू इंच है, तो ये इधर ये वाला डाया कितना हो जाएगा, थ्री इंच हो जाएगा। मतलब प्रति सोलह इंच पे क्या होगा, एक इंच जो होगा डाया चेंज होगा। मतलब ये चेंजेस किस में हो रहे हैं, डायमीटर में। सेम इसमें होगा प्रति फीट, मतलब प्रति बारह इंच पे, हर बारह इंच पे डाया कितना चेंज हो रहा है, तीन बटे चार इंच। तीन बटे चार इंच से मतलब पौन इंच कितना होगा, इसको कितना पढ़ेंगे हम, पौन इंच, ठीक है। सिक्स बाई एट भी लिख सकते हैं इसको, अगर दोनों में टू का इंटू करें, और इसको बोलने में पौन इंच बोल सकते हैं कि पौन इंच डाया चेंज होगा हर फीट पे, मतलब हर बारह इंच में। ये दो प्रकार का, दोनों का वैल्यू सेम आएगी, ठीक है, क्योंकि ये क्या हो रहा है, बारह इंच तक ले रहे हैं, एक फीट मतलब बारह इंच, बारह इंच में थोड़ा सा कम होगा, जब हम सोलह इंच तक चले जाएंगे तो वो एक इंच बढ़ जाएगा। साथ ही साथ इसमें देखो एंगल दिया हुआ है, ये एंगल कितना होता है, एक डिग्री सैंतालीस मिनट चौबीस सेकेंड। और जब हम दोनों एजेस को मिला दें तो ये टोटल एंगल कितना हो जाएगा, थ्री डिग्री चौंतीस मिनट और अड़तालीस सेकेंड, ठीक है।
और अगर हम इसमें जाएं डिग्री सिस्टम में तो डेसिमल सिस्टम में, डेसिमल में कितना होगा ये वाला एंगल 1.7899 डिग्री। और जब हम दोनों साइड का अगर एंगल लें तो कितना होगा 3.5798 डिग्री। तो ये हमारा क्या होता है, taper angle. अब हम जब <clears throat> एक चीज़ देख लेते हैं, ये एंगल क्लियर हो गया अपना, ये बात एक ही है और सिर्फ इसे डिफाइन करने का तरीका अलग अलग है। जब हम रीमिंग करके थ्रेड बनाते हैं तो क्या होता है, हमारे पूरे स्टैंडर्ड थ्रेड बनते हैं। उसमें हम ड्रिल किस साइज का करते हैं, लगभग ये साइज का ड्रिल कब होगा, जब हम रीमिंग करेंगे। और जब हम क्या करेंगे, डायरेक्ट ड्रिल करेंगे तो वो क्या होगा हमारा एक आ, सेंटर इस टाइप से। जब हम क्या करेंगे विदाउट रीमिंग रीमिंग थ्रेडिंग करेंगे तो क्या होगा, हमारा जो साइज बनेगा वो क्या बनेगा, ये साइज का होगा, ठीक है। ड्रिल का साइज क्या होगा, क्योंकि इसमें क्या होगा हमारे रीमर पर ज़्यादा लोड नहीं आएगा। अगर हम आ, इसी साइज का स्ट्रेट ड्रिल करें इस साइज का और फिर हम रीमिंग करेंगे, डायरेक्ट हम टेपिंग करेंगे तो हमारे जो टेप पे ज़्यादा लोड आएगा। देखो इतना मटेरियल उसे काटना पड़ेगा। तो इस कंडीशन में हम क्या करते हैं, ड्रिल का साइज क्या कर देते हैं, बढ़ा देते हैं, ताकि लोड क्या हो, यहाँ पे सिर्फ ये लास्ट में जो एंड बच रहा है उतना ही लोड आए, ठीक है। तो ये हमें ध्यान रखना है। इसलिए क्या होगा, जब हम विदाउट रिमिंग बनाते हैं तो डाया जो होता है ड्रिल का थोड़ा सा बढ़ा देते हैं। तो चलिए इसी के साथ आज का वीडियो हम समाप्त करते हैं, इसमें एक विशेष नोट के साथ। देखो दो नोट्स हैं हमारे पास, ये पॉइंट ध्यान रखना है। एक तो इंटरनल डाया चेंज करना है, जब हमें क्या करना हो पाइप का गेज चेंज करना, मतलब आउटर डाया जो है, ये आउटर डाया जो दिया हुआ है ये हमेशा स्टैंडर्ड रहेगा, इसमें चेंजेस नहीं करना है, ठीक है। अगर कम वॉल थिकनेस का पाइप बनाना है तो। और जब हम रीमिंग करेंगे तो इंटरनल टेपर को चेक करने के लिए, ठीक है, किसका यूज़ करेंगे, टेपर गेज का, ठीक है, टेपर प्लग गेज का, किसका, टेपर प्लग गेज का। इसका स्क्रीनशॉट लेके आप अपने पास सेव रख सकते हैं, तो ये हमें काम आ सकता है आगे। चलिए इसके बाद भी अगर आपको कोई डाउट हो NPT thread से संबंधित तो आप हमें कमेंट करके बताइए, उस पर हम वीडियो बनाएंगे। और आने वाले नेक्स्ट वीडियो में हम NPT thread के बारे में और डिटेल से लेंथ वगैरह के बारे में भी डिस्कस करेंगे, इंटरनल और एक्सटर्नल थ्रेड की। धन्यवाद।